इस वीडियो में हम जानेंगे पर्मिट्स और टैक्स अजिस्ट्रेशन के कितने प्रकार होते हैं और साथ ही साथ कम्पलाइंस के महत्व के बारे में भी चर्चा करेंगे अब जब हमने अलग-अलग टाइप्स के पर्मिट्स को समझ लिया है ये जानना जरूरी है कि आपको कितने टाइप्स के टैक्स रेजिस्ट्रेशन करने चाहिए जिससे ये पकाव हो जाए कि आपको आपके बिजनस चलाने में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी खास तोर पे कानूनी मावलों से संबन देते स्टार्ट अब के नजरीए से ये सोचना आसान है कि एक स्टार्ट अप होने के नाते हो सकता है फ्यूचर में आपकी तुरंत कमाई ना हो सके और टैक्स के नजरीए से तुरंत रेजिस्ट्रेशन करने की जरुरत नहीं पड़ती असलियत में दरसल बात कुछ और ही होती है उधारन जैसे एक bank account खोलने के लिए भी पहला document जो आपको जमा करना पड़ता है वो है permanent account number यानी PAN और इसलिए जरूरी है तयार रहना और इन सारी tax registrations को भी तयार रखना चाहे आपका business plan कुछ भी क्योंना बया करता हो और उसे कितनी कमाई होती है दूसरी जरूरी चीज़ है आपका tax deduction account number क्योंकि आप अलग-अलग service providers को payment करेंगे और ये होना तब जरूरी होता है जब आप tax काटते हैं टाक्स को source में काटना पड़ता है जब आप third parties को payment कर रहे हो और payments को deduct करके सरकार को deposit करते हैं तो जरूरत पड़ती है TAN की तो एक बार फिर ये कुछ पहलों पर आ जाता है और अगर आप payments की हिसाब से payments कर रहे हैं या तो आपके पास एक service tax होगा या फिर आपको TDS का पालन करना होगा तो किस तरह इन में फर्क किया जाए तो एक direct taxes नाम की चीज होती है जो तब होता है जब आप direct tax भर रहे हो जब TAN होता है TAN की जरूरत पढ़ती है tax को source पर काटने के लिए और फिर होते हैं indirect taxes जो आपको कुछ services पर भरने होते हैं और हर तरह की service में service tax की जरूरत पढ़ती ह हाला की service tax को लागू करने के लिए आपकी कमाई एक खास amount के पार जानी चाहिए permits और registrations के अलावा compliance का भी खास ख्याल किसी भी company को रखना चाहिए इसी लिए आपके लिए ये बहुत जरूरी है कि हम गहराई से इस बात को समझे और details इखटा करें मैं हूँ एक product guy, एक tech guy और साथ ही मैं sales और marketing भी करता हूँ मेरे लिए सबसे बड़ा challenge रही है compliance मैंने कभी उन पर ध्यान नहीं दिया लेकिन अगर ऐसा ना हो तो बाद में problems को solve करने में काफी वक लगता है अगर आपके पास compliance नहीं है तो बहुत से investors आपकी company में invest नहीं करना चाहेंगे क्योंकि आप local regulations के इसाब से नहीं चल रहे तो entrepreneurs के लिए मेरी एक ही सला है कि शुरुआत से ही आप compliance का ध्यान रखें फिर चाहे आप कितने भी छोटे scale पर काम क्यों ना कर रहे हो क्योंकि हर stage पर compliance बहुत जरूरी होती है company का चाहे कोई भी level हो हर level पर आपको अलग budget रखना है compliance इसके लिए फिर चाहे आप इसके लिए किसी को hire करें या फिर एक consultant रखें company secretary, CA अगर full time नहीं हो सकता तो आप एक consultant को part time basis पर hire कर सकते हैं compliance एक काम्याब business बनाने की एक बहुत ही एहम कड़ी है compliance दरसल करता यह है कि एक process बनाता है और हर organization structure में चाहे अंदर का हो या फिर आप उसे बाहर से देखें जुनते हैं non compliance से अकसर आपको discount मिलता है किस तरह से पहली बात यह है कि यह पैसा नहीं है यह है management time जो आप उसे ठीक करने में लगाते हैं और जिससे आपके दूसरे businesses पर असर पड़ता है दूसरा जाहर है आपको monetary penalties लगती हैं और तीसरा reputation cost हम अब internet के दुनिया में ज़्यादा गुस रहे हैं और आप देख रहे हैं ज़्यादा सरकारी agencies, ज़्यादा social media वाले ऐसे लोगों के नाम सामने आते हैं जो non-compliant होते हैं और जब आप इन तीनों पहलों को एक साथ जोड़ते हैं और आप खुद से पुछते हैं कि non-compliant की क्या कीमत होती है तो उस दिर्शा में सोचना तक भी वक्त जाय करना है आपकी company के incorporated होने का मतलब ये नहीं कि company के मामले में आपका काम पूरी तरह से खत्म हो गया है कुछ चीजे हैं जैसे annual compliances और quarterly compliances और board meetings जो ज़रूरी होते हैं हो सकता है ये सुनने में ज्यादा लगे पर दरसल ये ज्यादा नहीं होता जब तक आपको सही तरह से सलाह मिलती रहे और कोई हो जो आपके books को maintain करें जैसे आपके पास एक accountant होगा जो आपके accounts का ख्याल रखेगा आपको एक company secretary भी रखना होगा शुरू में आपको एक full time company secretary रखने की ज़रूरत नहीं है आप एक advisor या law firm या एक company secretary firm रख सकते हैं जो आपके corporate records को maintain करेंगे और filing करेंगे क्योंकि जिस minute आपने filings बंद कर दी तो आप non-compliant हो जाते हैं तो पहले दिन से बढ़िया corporate governance बहुत ज़रूरी है corporate compliance का तब भी मतलब बढ़ जाता है जब आप foreign investment चाहते हैं जब आप अपने venture capital investor के पास जाएं और उससे कहें कि मुझे 5 million dollars चाहिए सबसे पहले तो वो एकदम से चोकन ना हो जाता है और पूछता है कि compliance कहा है और क्या ये records सही है या नहीं क्या ये company जो बोलती है वो करती भी है तब जाकर books और records एहमियत रखते हैं तब जाकर origin number एहमियत रखते हैं और SMA compliance ज़रूरी हो जाता है शुरुवाती stages में ज़्यादा तर entrepreneurs कम से कम लोगों को salary देना चाहते हैं लेकिन कम लोगों को salary देने का ये मतलब नहीं है कि वो सही तरीके से सारी services दे पाएं और इसलिए ऐसे में आपका एक नया रिष्टा जुड़ता है contract labor agencies के साथ तो कौन हैं ये लोग तो contract labor इंडिया का एक बहुत बढ़ता concept है और इसके लिए जब आप एक contract labor contract से जुड़ें आपको ध्यान देना होगा कि आपकी contract labor agency के पास बिल्कुल सही labor registrations हो अगर ऐसा ना हुआ तो जो फर्ज contract labor का उन labor के प्रती है वो सारा का सारा जिम्मा आपके उपर आ जाएगा आपको ने पटना होगा उसे contract labor contract से जुड़ने का मतलब यह है कि labor के साथ होने वाली उच नीच का ख्याल और जिम्मा contract labor agencies के सर होगा तीसरा हो सकता है nature of the labor registrations इसका main तालुक हो सकता है provident fund registration से जो आपके employees से जुड़ा हो जो काफी basic चीज है अब एक और चीज जाननी बहुत जरूरी है अगर आपके business में कोई भी online component है दो चार चीजें ऐसी आ सकती है जो दिमाग में रखनी जरूरी है जैसे आपके पास आपकी company और उसके compliance हैं वैसे ही online presence में कई compliance चाहिए कोई भी regulatory approval नहीं चाहिए होता है लेकिन एक चीज जरूरी है data privacy और privacy policies और आप किस तरह से customer से इंट्रैक करेंगे जो website पर आने वाले हैं इस देश में कई तरह के कानून हैं जो आपको ये बताते हैं कि sensitive personal data और customers के credit card information से कैसे deal किया जाए आपके पास होने चाहिए robust terms of use और भरोसे privacy policy जो लोगों को असानी से दिखे जो आपके website पर आते हैं और ये सब वकील द्वारा परखा जाना चाहिए क्योंकि आज वकील इन policies को देखते हैं और अपने clients को सलाह देते हैं कि इनमें क्या होना चाहिए क्योंकि कानून बदलते रहते हैं और आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपके terms of use और privacy policies up to date हों और उसमें किसी भी तरह की कोई खामी बिलकुल ना हो और एक और problem ये है कि आप सामान और services online बेचने वाले हैं तो आपको एक contract करना ही होगा payment gateways के साथ कई कंपनिया है जो payment gateway services देती है ये कंपनिया दरसल आपके customers को इजाज़त देती हैं कि वो अपने cards या debit cards से आपकी चीजें या services खरीद सकें आप उनके साथ एक contract करते हैं इन सभी payment gateways के अपने खुद के काईदे कानून होते हैं से उन्हें comply करना पड़ता है Reserve Bank of India से और बाकी काईदे कानून भी होते हैं वो आपको भी कहते हैं इन में से कुछ काईदे कानून को comply करने के लिए इस session में हमने permits tax registration और compliance के अलग-अलग types को जाना जिसको सीखना किसी भी business person के लिए बहुत जरूरी है आवशक पत्र जैसे PAN, TAN और उसके exact purpose को समझा फिर हमने compliance के महत्व को समझा और ये भी देखा कि compliance को ना मानने से आपके business पर कितनी problems आ सकती हैं फिर हमने filing को समझा जिसकी मदद से हम compliance को बरकरा रख सकते हैं और अंत में हमने HR और e-business policy के compliance पर भी बात की आपको इस session में देख कर मुझे बहुत अच्छा लगा अगले session में हम intellectual property और उससे जुड़े मसलों पर बात करेंगे आशा करती हूँ कि अगले session में आपसे मुलाकात होगी See you